अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Khalid Iqbal यूट्यूब चैनल। हम फोकस करते हैं एजुकेशन, ट्रेनिंग और जनरल अवेयरनेस पे। नाजरीन, आजकल एक इशू बहुत सर्कुलेट कर रहा है, बहुत उभर के सामने आया है और वो है kyrgyzstan में जो हमारे Medical Students थे उनके बारे में। बहुत से students जो हैं वो वापस आ चुके हैं। मेरा इरादा नहीं था कि मैं एक वीडियो के बाद कोई और वीडियो इस पर बनाऊंगा। मैंने जो पहली वीडियो बनाई वो kyrgyzstan के बारे में कुछ मालूमात आवाम को फराहम फराहम करने के मुतालिक थी। आप वो वीडियो ज़रूर देखें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि kyrgyzstan जो है वो कहाँ लोकेटेड है और क्या पोजीशन है उसकी। ये जो हमारी वीडियो है ये बिल्कुल एजुकेशनल एस्पेक्ट हम इसका डिस्कस करेंगे। जो ही ये इशू सामने आया तो एक तो ये था कि वहाँ students का झगड़ा हुआ, उन्होंने वापस आना है, लेकिन इस वक्त जो है मीडिया में बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है, वो ये किया जा रहा है कि जैसे students को कोई किडनैप करके वहाँ ले जाता है और जो ही students वहाँ जाते हैं वो सिर्फ पैसे देते हैं, उनको डिग्रीज़ मिलती हैं और वो वापस आ जाते हैं। और वहाँ एजुकेशन का और ख़ास तौर पे Medical Education का कोई स्टैंडर्ड नहीं है। ये जब इतना कुछ मीडिया में देखा तो it was really horrifying और वरिड बात कि ये लोग जो हैं क्या वहाँ कोई स्टैंडर्ड नहीं है, यहाँ आके उन्होंने लोगों का इलाज करना है तो फिर क्या सूरत हाल है। तो फिर मैंने सोचा कि नहीं, इस पे एक नहीं एक से ज़्यादा वीडियोस बननी चाहिए ताकि students, पेरेंट्स, हमारी गवर्नमेंट और जो इससे मुतल्लिक रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं, जो वैसे एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज़ हैं एजुकेशन के बारे में, उनको मालूम हो कि वहाँ क्या कुछ हो रहा है। और उनका भी ये फ़र्ज़ है कि आवाम को बताएं कि असल सूरत हाल क्या है। तो इन सारी मालूमात जानने के लिए मैंने रिक्वेस्ट की जनाब मियाँ इमरान मसूद साहब को। आप सब जानते हैं मियाँ साहब पाँच साल मिनिस्टर फॉर एजुकेशन पंजाब में रह चुके हैं। उससे पहले भी इन्होंने तकरीबन डेढ़ साल ये एजुकेशन में काम किया, जो कि बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स थे प्रोविंशियल लेवल पे, और इनके ज़माने में बहुत काम हुआ। मैंने इनको क्यों ज़हमत दी, एक बहुत बड़ी वजह ये है कि इन्हीं के ज़माने में Pakistan के अंदर प्राइवेट सेक्टर को इनवाइट किया गया कि वो आएँ, गवर्नमेंट का हाथ बटाएं और वो कॉलेजेस जो हैं वो खोलें। तो प्राइवेट सेक्टर में जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को इस्टेब्लिश करने का सेहरा या क्रेडिट जो भी आप लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहें वो मियाँ इमरान मसूद साहब को जाता है। मियाँ साहब अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला। पहले मेरा ख़्याल है कि हमें ये पेरेंट्स वरीड हैं कि उनके बच्चे कोई सेकेंड ईयर में है, कोई थर्ड ईयर में है, कोई किसी का फाइनल सेमेस्टर था, और यहाँ हमारे जो प्रेस है उसने ये शोर मचाया हुआ है कि जी वहाँ स्टैंडर्ड ही कोई नहीं है। तो यहाँ क्या सिस्टम क्या है कि जब उन्होंने तालीम हासिल कर ली तो फिर आगे उनका वो लाइसेंसिंग का क्या सिस्टम है, ज़रा ये आवाम के लिए आप बताएं।
जी, थैंक यू खालिद साहब। हमारे यहाँ Pakistan में जो मेडिकल एजुकेशन है, मसलन जो मेडिकल कॉलेजेस हैं Pakistan में, एक तो उनकी तादाद है 122 रिकग्नाइज्ड मेडिकल कॉलेजेस हैं Pakistan के अंदर, जिनमें से 50 पब्लिक हैं सरकारी और 72 जो हैं वो प्राइवेट हैं।
जी।
अब ये तमाम मेडिकल कॉलेजेस के ऊपर एक काउंसिल है जिसे कहते हैं PMDC, Pakistan Medical and Dental Council. ये काउंसिल बड़ी सख्त काउंसिल है। इसका काम है कि ये रेगुलेशन करती है, ये मॉनिटर करती है। जितने मेडिकल कॉलेजेस Pakistan में पढ़ा रहे हैं, बच्चों को डिग्रीज़ दे रहे हैं, ये उनको वेरीफाई करती है, वैलिडेट करती है, टेस्टिफाई करती है और उसके बाद जाके ये उनको लाइसेंस देती है कि वो पाकिस्तानी बच्चे जो MBBS करते हैं और BDS करते हैं, जब उन्होंने प्रैक्टिस करनी है तो जब तक उनके पास PMDC का लाइसेंस नहीं होगा तब तक वो मार्केट में काम नहीं कर सकते।
ये सब एक बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, मैं आपको इंटरप्ट करता रहूँगा ताकि आवाम को साथ साथ जो है ना वो बात समझ आती जाए।
श्योर।
जब एक स्टूडेंट ने, अब आपने अभी Pakistan की बात कर रहे हैं, उसके बाद हम kyrgyzstan की बात करेंगे, कि जब एक मेडिकल कॉलेज से तालीम हासिल कर ली, वहाँ उसने प्रोफेसर से पढ़ लिया, और वो ये जो आपने अभी नंबर बताया कि इसको सारा गवर्नमेंट ऑफ Pakistan ने रिकॉग्नाइज़ किया हुआ है इन कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ को, तो फिर ये लाइसेंस क्या है?
जी, देखिए, लाइसेंस इसलिए है कि प्राइवेट सेक्टर के जो मेडिकल कॉलेजेस हैं, आया उसकी जो लैब फैसिलिटी है वो नहीं किसी ने देखनी, उनके प्रोफेसर्स की तयनाती जो है, उनके ऑपरेशन थिएटर्स, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर, उनके ऑडिटोरियम्स, उनके क्लासरूम्स, ये सारी चीज़ जो है ये पीएमडीसी के उस रिस्पॉन्सिबिलिटी में आती है। जब जाके वो विज़िट करते हैं, ऑन साइट विज़िट होता है, फिर बच्चों की ट्रांसक्रिप्ट्स, बच्चों के नताइज, बच्चों के जो रिज़ल्ट्स हैं वो पीएमडीसी पे जाते हैं। वो हर लम्हा, हर स्टेज पर पीएमडीसी उनको रेगुलेट करती है, मॉनिटर करती है और उन पे देखती है और उन पे जाके विजिट्स लगाती है और उनके लैब वर्क वो देख लेती है। हो सकता है उनका स्टाफ शॉर्ट हो तो फिर वो जाके विजिट्स के दौरान कहती है भाई आप अपना स्टाफ जो है उसको आप इम्प्रूव करें। तो पीएमडीसी जो है वो रेगुलेट करती है इस पूरे सिस्टम को, जितने भी बच्चे यहाँ से फारिगुल तहसील होते हैं।
ये
जी
गोया ये इसका ये देखना काम है कि जहाँ से बच्चा पढ़ा है वहाँ तमाम फैसिलिटीज़ जो रिक्वायर्ड हैं वो मौजूद थी।
जी मौजूद जी
ये दूसरे और भी इसी तरह काउंसिल्स हैं दूसरी प्रोफेशंस में?
जी सर, जिस जिस तरह देखिए ना, इंजीनियर इंजीनियर्स हैं हमारे यहाँ, इंजीनियर्स के पास भी एक लाइसेंस नंबर होता है, उनकी काउंसिल है पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल, टॉप पे है वो भी, उसका भी यही ज़िम्मेदारी है कि वो जाके इंस्पेक्शन करती है, साइट्स देखती है, लैब्स देखती है, मशीनरी देखती है, टीचर्स को देखती है। जब उनकी तसल्ली हो जाती है और बच्चे जब ग्रेजुएट हो जाते हैं, फिर जाके वो उनको पैक का लाइसेंस देते हैं। लाइकवाइज आर्किटेक्ट्स की ऊपर काउंसिल है पी कैट पी, वो भी लाइसेंस देती है।
जी ठीक है। जी जी।
और उसके बाद फार्मेसी वकला की जो है वो पाकिस्तान बार काउंसिल है, पंजाब बार काउंसिल है।
वकला की भी जैसे
इसी तरीके से फार्मासिस्ट की जो है वो फार्मेसी काउंसिल है। तो हमारे पाकिस्तान में 16 से लेके 20 तक जो है ये काउंसिल्स काम करती हैं, जो कि क्वालिटी को देखती हैं, स्टैंडर्ड को देखती हैं और फैसिलिटी को देखती हैं। तब जाके जब उनकी तसल्ली होती है तो फिर जाके वो जो है वो आपको लाइसेंस देते हैं कि आप प्रैक्टिस कर सकें। इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, फार्मासिस्ट्स हैं और उसके साथ साथ आर्किटेक्ट्स हैं।
जी।
तो ये रोल है हमारी काउंसिल्स का।
Thank you. Coming back to data ज़रा आप बता रहे थे।
सर जी, जो मैं आपसे ये गुजारिश कर रहा था कि हमारे पाकिस्तान में 122 रिकग्नाइज कॉलेजेस हैं जिसको पीएमडीसी रिकग्नाइज करती है, और हमारे पास जो सालाना तादाद है पूरे पाकिस्तान में हर मेडिकल कॉलेज को 100 सीटें देती है पीएमडीसी, 100 से ज़्यादा नहीं देती। तो टोटल मिला के जो सीटें अवेलेबल हैं हमें पाकिस्तान में वो हैं सोलह हज़ार दो सौ पैंसठ सीटें, यानी कि हर साल सोलह हज़ार दो सौ पैंसठ दाखिले होंगे और इन 122 कॉलेजेस में बच्चे अपना एमबीबीएस करेंगे और बीडीएस करेंगे। ये हमारे पूरे पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर है। मेरे पास सिंध, केपीके, बलूचिस्तान में की भी मेरे पास नंबर्स लिखे हैं, अगर आप इजाज़त दें तो मैं उसे पढ़ लूँ।
हाँ जी प्लीज़ बता दें ताकि आवाम को।
सिंध में 11 पब्लिक मेडिकल कॉलेजेस हैं और 15 प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं। केपीके में 9 पब्लिक हैं, ग्यारह प्राइवेट हैं, बलूचिस्तान में चार सरकारी हैं, एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है, पंजाब में उन्नीस सरकारी मेडिकल कॉलेजेस हैं और तरतालीस जो है वो प्राइवेट सेक्टर कॉलेजेस है, क्योंकि तादाद बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन यहाँ पे। ए जे के में, आज़ाद जम्मू कश्मीर में तीन सरकारी हैं और एक प्राइवेट है। तो सरकारी यूनिवर्सिटियों में आठ हज़ार दो सौ पैंसठ सीटें अवेलेबल हैं। इसी तरीके से प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में आठ हज़ार सीटें जो है वो अवेलेबल हैं। दोनों को मिला के सोलह हज़ार दो सौ पैंसठ बनती हैं। तो सालाना दाखिला जो है वो इस तादाद में होता है पूरे Pakistan में।
तो यहाँ एक बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है वो रेज़ होता है, वो ये है कि सोलह हज़ार दो सौ पैंसठ अगर डॉक्टर्स हम बनाते हैं हर साल जो है ना, वो इतने पास तो नहीं होते होंगे, ये तो दाखिला हुआ।
जी जी बनाते हैं, ठीक है जी। जी हाँ जी हाँ जी
तो हमारी आबादी जो है वो है तकरीबन पच्चीस छब्बीस करोड़।
जी।
तो इतनी पच्चीस छब्बीस करोड़ आबादी को हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए ये डॉक्टर्स का नंबर तो बहुत कम है।
जी।
तो इसलिए अगर ये हमारे लिए पॉसिबल नहीं है कि हम मज़ीद मेडिकल कॉलेजेस जो हैं प्राइवेट सेक्टर को इजाज़त दें या गवर्नमेंट ख़ुद बनाए, तो लामहाला हमें किसी दूसरे मुल्क में अपने हमारे बच्चों को जाना पड़ेगा डॉक्टर बनने के लिए जो है ना।
बेशक।
अच्छा, एक और क्वेश्चन ज़रा, क्योंकि स्टैंडर्ड के हवाले से ही है कि इनके एडमिशन्स जो है इन कॉलेजेस में कैसे होते हैं बच्चों के?
देखिए ये ये सेंट्रली कंट्रोल्ड होते हैं एडमिशन, जो कि यू एच एस इसको कंट्रोल करता है। आप ये बच्चे जो हैं वो हो सकता है पचास हज़ार बच्चे ने अप्लाई किया हुआ है, इनका टेस्ट होता है, एम डी कैट उसे कहते हैं, वो टेस्ट में ये पास होते हैं, एफ एस सी के नंबर उसमें शामिल किए जाते हैं। तो फिर वो कंप्यूटर बेस्ड सारा एडमिशन प्रोसेस होता है, यू एच एस उसको कंट्रोल करती है और ख़ुद ही मेरिट बनाती है हर मेडिकल कॉलेज का। फिर ख़ुद ही उस पोर्टल के ज़रिए वो जो टॉप के बच्चे होते हैं उनको जो सबसे हाईएस्ट स्टैंडर्ड हो जिस मेडिकल कॉलेज का, मसलन किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज है, तो सारे बच्चे उधर चले जाते हैं, सारे से मुराद है चंद बच्चे चले जाते हैं वहाँ पे जिनका मेरिट उससे मैच करता है। लाइक वाइज फिर कोई बहावलपुर चला जाता है, कोई मुल्तान चला जाता है, कोई गुजरात, कोई पिंडी।
अच्छा।
तो ये सारा कंट्रोल्ड है, ये फूल प्रूफ सिस्टम है। बहुत मुश्किल है मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेना।
अच्छा, एक यहाँ एक क्वेश्चन जो है वो ये है कि अगर सोलह हज़ार जो है वो बच्चों को दाखिला देना है, उसके ज़ाहिर है अप्लाई करने वाले बहुत ज़्यादा बच्चे होते हैं, तो जो सोलह हज़ार से इमीडिएट नीचे आते हैं वो कोई नालायक बच्चे तो नहीं होते, ठीक है।
जी जी बेशक।
ये एक बहुत बड़ा अहम क्वेश्चन जो है ना वो है। और ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि जब आप मेडिकल कॉलेज में दाखिल हो जाते हैं तो जो एक एप्टीट्यूड होता है वो बड़ा इम्पोर्टेंट है, है बहुत अच्छा या कम अच्छा डॉक्टर बनने के लिए जो ना। तो जो ज़रा से कम नंबर पे लोग होते हैं वो न, अगर नालायक नहीं है और यहाँ उनको दाखिला नहीं मिलता तो ये सारी वेस्टेज है जो बच्चों ने पढ़ा, पेरेंट्स के पैसे की, गवर्नमेंट के सारे रिसोर्सेज की, तो बच्चों ने तो बाहर जाना है पढ़ने के लिए।
जाना है जी, बिल्कुल।
तो इसको तो मेरा ख्याल है कि एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जो कहते हैं कि जी बच्चे बाहर क्यों जाते हैं या जो बाहर जाने वाले बच्चे हैं वो नालायक ही होते हैं, नहीं, ये ऐसा कतन नहीं। मैं पेरेंट्स और आवाम को ये बड़ा क्लियरली बताना चाहता हूँ कि जो बाहर पढ़ने के लिए जाते हैं उसका वजह सिर्फ ये नहीं होती, कोई एक आध कोई इस केस एक केस ऐसा केस हो सकता है कि कोई बच्चा बहुत इंटेलिजेंट ना हो, लेकिन हर केस में ऐसा नहीं है। जो बच्चे यहाँ जिनको दाखिला नहीं मिलता लेकिन वो रनर्स अप होते हैं, वो फिर दूसरे मुल्कों में जाते हैं। तो सर ऐसा करते हैं कि फ्यू मिनट्स हम ज़रा ब्रेक कर लेते हैं और नेक्स्ट सेगमेंट में हम kyrgyzstan की जो ना वो बात करेंगे उसके स्टैंडर्ड्स के बारे में जो है।
श्योर। श्योर।